नमस्कार प्यारे दोस्तों, एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पे। और दोस्तों, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट से रिलेटेड किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की, तो आपको इन दिनों जो कि हमारे चैनल पे ओल्ड क्वेश्चन पेपर की सीरीज प्रोवाइड की जा रही है उसे पूरा पूरा और लास्ट तक देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि यही वो क्वेश्चंस हैं जो कि पहले न जाने कितने सभी परीक्षाओं में लगभग लगभग पूछे जा चुके हैं और आगे भी ऐसे ही क्वेश्चन सभी आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने की पूरी संभावना है। दोस्तों, आप कोई भी old question paper physical education का, चाहे कि वो KVS का हो, DSSSB का हो, NVS का हो या यूपी टीजीटी और पीजीटी, किसी भी ओल्ड क्वेश्चन पेपर को अगर आप उठा के देखेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि ऐसे ही क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं जो कि इन दिनों हम आपको अपने चैनल में प्रोवाइड करा रहे हैं। तो शुरू करते हैं एक नए वीडियो को नए क्वेश्चंस के साथ जो कि हमने ओल्ड क्वेश्चन पेपर से लिया है। मैं हूं आपकी host doctor Seema Tiwari and let's start with homework question. First of all, हमने देखिए जो होमवर्क क्वेश्चन दिया था वो क्या था कि Isaac Newton was a an, यानी कि आइजैक न्यूटन निम्न में से क्या क्या है। ऑप्शन नंबर देखिए C is correct here, physicist, यानी कि भौतिक विज्ञानी के रूप में आइजैक न्यूटन जी को जाना जाता है, जिन्होंने तीन नियम प्रतिपादित किए थे ग्रेविटेशनल से related, law first, law second and law third. Law first means law of inertia, law second यानी लॉ ऑफ एक्सीलरेशन और लॉ थर्ड यानी कि law of action and reaction. ये तीन नियम इन्होंने प्रतिपादित किए थे, आप सभी को पता है। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि top spin on a volleyball causes, एक वॉलीबॉल के टॉप स्पिन का क्या परिणाम होगा। Option number C is correct here, lower angle of rebound, rebound का कम कोण होना। Next, lordosis is an abnormality of, और देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, लार्डोसिस पोस्चरल डिफॉर्मिटी से संबंधित एक प्रश्न सभी एग्जाम में पूछा जाता है। तो लार्डोसिस का मतलब होता है कि आ, इसे स्वे बैक या इसे स्वे बैक के रूप में भी जाना जाता है दोस्तों, और इसका संबंध जो है वो किस पार्ट से होता है बॉडी के, ये पूछा जा रहा है। तो option number A is correct here, neck and lower back से इसका संबंध है। डिफॉर्मिटी इन लंबर रीजन को लॉर्डोसिस के नाम से जाना जाता है, यानी कि जब हमारे लंबर रीजन में, वर्टिब्रल कॉलम के लंबर रीजन में डिफॉर्मिटी हो जाती है तो उसे हम लॉर्डोसिस कहते हैं, जिसे स्वे बैक के रूप में भी जाना जाता है, और ये नेक एंड लोअर बैक से इसका संबंध है। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लार्डोसिस निम्नलिखित में से किसकी असाधारण स्थिति है? तो गर्दन और नीचे की कमर करेक्ट आंसर है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि बैडमिंटन के कॉर्क का वजन क्या होता है? Weight of badminton cork is, option number B is correct here, 4.74 से ग्राम से 4.74 ग्राम से 6.51 ग्राम होता है बैडमिंटन कॉर्क का वेट। तो ये आपको यहाँ पे सही आंसर पता चल गया है। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एंड इट इज आस्किंग कि in movement bones play the role of, यानी कि मूवमेंट करते समय बोन्स किस तरह से रोल प्ले करती हैं, या पूछा जा रहा है कि गतिविधि करने में हड्डियों का क्या योगदान होता है। Option number D is correct here, ये लीवर की तरह काम करती हैं, स्पेशली जो लॉन्ग बोन्स होती हैं हमारे बॉडी की वो लीवर की तरह काम करती हैं। ओके, मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। And the next question is asking कि quadriceps are located on the, और जो क्वाड्रिसेप्स जो कि चार मसल्स का ग्रुप होता है ये हमारे बॉडी के किस पार्ट में पाई जाती हैं? तो फ्रंट ऑफ थाई में पाई जाती हैं, थाई के फ्रंट पोर्शन में पाई जाती हैं, जो कि चार डिफरेंट मसल्स से मिलकर बनी होती हैं। Which of the following forces does not control walking and running? निम्नलिखित में से कौन सी ताकत पैदल एवं दौड़ को नियंत्रित नहीं करती? Option number C is correct here, stride length, यानी कि कदमों की लंबाई जो है वॉकिंग और रनिंग को प्रभावित नहीं करती। इसके अलावा नॉर्मल रिएक्शन, वेट और एयर रेसिस्टेंस, ये सभी वॉकिंग एंड रनिंग को प्रभावित करते हैं। Next question, in running at slow speed the contact of the foot to ground is, यानी कि जब हम स्लो स्पीड में रनिंग करते हैं, धीमी गति से दौड़ते हैं, तो जो जमीन से जो पैर होता है वो कितना छूता है, जो कांटेक्ट होता है फुट का ग्राउंड से वो किस तरह का होता है? तो option number D is correct here. इस टाइम पे कंप्लीट कंप्लीट कांटेक्ट होता है फुट का ग्राउंड से, यानी कि जब हम धीमे दौड़ रहे होते हैं, और जब हम तेज दौड़ रहे होते हैं या स्प्रिंट रेसेस कर रहे होते हैं तो पार्शियल कांटेक्ट होता है फुट का ग्राउंड से, यानी कि थोड़ी ही देर के लिए जो है जो हमारे फुट होते हैं वो ग्राउंड पे पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग कि in order to accelerate in running event the athlete must keep centre of gravity ahead of the, किसी भी दौड़ प्रतिस्पर्धा में गति को तेज करने के लिए एक खिलाड़ी को गुरुत्वाकर्षण केंद्र यानी कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी किसके आगे रखनी चाहिए? Option number A is correct here, driving पैर, यानी कि driving foot is correct answer. Next, the number of movements possible in our spine are, हमारी मेरुदंड में कितनी प्रकार की गतिविधियां संभव हैं? Option number C is correct here, 4 types की मूवमेंट संभव होती हैं। Next question, in order to train abdominal muscles, मांसपे पेट की मांसपेशियों को प्रशिक्षित करने के लिए आपको कौन से शरीर के आपको शरीर के कौन से भाग को मोड़ना पड़ेगा? काफी अच्छा क्वेश्चन है और बताइए क्या है करेक्ट आंसर।
Option number C is correct here, hip, यानी कि पेट की मांसपेशियों को प्रशिक्षित करने के लिए हमें अपने शरीर के किस भाग को मोड़ना होगा, तो hip is correct answer. Like हम आ, जो सिटअप्स करते हैं उसमें भी ऐसा ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि in doing pushups which of the following muscles are at work, यानी कि जब हम पुशअप्स कर रहे होते हैं तो कौन सी मांसपेशियां मुख्य रूप से कार्य करती हैं? Option number C is correct here, pectoral pectorals muscles are working mainly. Okay, move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पेक्टोरलिस मेजर की बात की जा रही है। देखिए दोस्तों यहाँ पे पेक्टोरल्स यानी pectoralis major and pectoralis minor. Next, a muscle is strong stronger when it work and the correct answer is option number A, eccentrically, यानी कि जब मसल्स जो इसेंट्रिकली जब ये काम करती हैं तो ये ज़्यादा ताकतवर होती हैं, और इसेंट्रिकली का मतलब होता है कि जब मांसपेशियों की लंबाई जो होती है वो बढ़ती है। ये यहाँ पे सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि shot is put not thrown but what is the aim, और शॉट जो है शॉर्ट पुट की बात की जा रही है, ट्रैक एंड फील्ड के फील्ड इवेंट के थ्रोइंग इवेंट की बात हो रही है जिसमें शॉर्ट पुट को थ्रो किया जाता है। तो शॉर्ट पुट में जो शॉट को धक्का दिया जाता है, फेंका नहीं जाता, तो क्या लक्ष्य होता है इसमें? Option number B is correct here, distance, यानी कि दूरी लक्ष्य होता है, दूरी मुख्य लक्ष्य होता है। Another name of effleurage massage is, यानी कि एफ्लेरेज मालिश का दूसरा नाम निम्न में से क्या है? Option number D is correct here, stroking. This is correct answer. Next, vibration is a movement carried out on the, कंपन एक ऐसी गतिविधि है जो जो निम्नलिखित में से किसी एक पर की जाती है और कहाँ पे किया जाता है? देखिए option number D is correct here, skin पर किया जाता है, यानी कि त्वचन पर वाइब्रेशन किया जाता है। Next, much of the motor learning motor skill learning takes place during, अधिकतर गतिविधि क्षमताएं निम्नलिखित में से कब विकसित हो जाती हैं? Option number C is correct here, childhood के टाइम पे ही जो अधिकतर गतिविधि कैपेसिटीज यानी कि इस मोटर स्किल लर्निंग कैपेसिटीज होती हैं वो चाइल्डहुड के टाइम पे ही डेवलप हो जाती हैं। Next, which of the following is credited with the social learning theory? Option number A is correct here, यानी कि सोशल लर्निंग थ्योरी यानी कि सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो Albert Bandura is correct answer. Next, पूर्ण आकार के गोल्फ के मैदान में कितनी संख्या में होल्स होते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। Option number D is correct here, 18 is correct answer, यानी कि पूर्ण आकार के गोल्फ के मैदान में जो होल्स के नंबर होती है होता है वो है 18। Which of the following has least to do with motivation system? किसका अभिप्रेरणा से सबसे कम संबंध है? Option number C is correct here, आदत।
It is correct answer. Next, which of the following sports science is considered to be a buzz word today? और बज वर्ड टुडे यानी कि एक पहेली के रूप में किसे जाना जाता है? Option number D is correct here, यानी कि स्पोर्ट्स साइकोलॉजी को। Next question is asking that एक स्थिर तरीका जिसमें एक व्यक्ति सोचता है, अनुभव करता है और व्यवहार करता है क्या कहलाता है? Option number B is correct here, इसे व्यक्तित्व यानी कि पर्सनालिटी के रूप में जाना जाता है। Next question, a person perception of his or her own personality trait is reflected in his. एक व्यक्ति का स्वयं के व्यक्तित्व विशेषताओं को समझना क्या कहलाता है? तो option number B is correct here, इसे सेल्फ कॉन्सेप्ट के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 16 पर्सनालिटी क्वेश्चनार का संबंध किससे है? तो correct answer option number A, Raymond B Cattell से 16 व्यक्तित्व कारक प्रश्नावली का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग कि now the next question is asking कि what creates physical differences among people, यानी कि व्यक्तियों में शारीरिक विभिन्नताएं किस कारण होती हैं? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है, हेरिडिटी के कारण यानी कि अनुवांशिकता के कारण, और इसके अलावा जो है वातावरण के कारण भी फिजिकल डिफरेंसेस पाए जाते हैं लोगों में। What kind of group are genetically more cohesive, किस प्रकार के समूहों में सामान्यतः अधिक एकता होती है? Option number C is correct here, smaller groups में जो है smaller groups are generally more cohesive. Next question कि बचपन में विकसित आदतों का मूल्यांकन प्रायः कब होता है? Option number A is correct here, older adolescence यानी कि जीर्ण किशोरावस्था में बचपन में विकसित आदतों का मूल्यांकन जो है ओल्डर एडोलसेंस में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज के समय में अर्थशास्त्रियों को क्या आकर्षित करता है? Option number B is correct here, growth of sports industry is correct answer, यानी कि खेल उद्योग की जो वृद्धि होती है वो आज के समय में अर्थशास्त्रियों को आकर्षित करती है। Next question, if an effort to keep politics away from sports the general sorry the greatest hurdles are the, यानी कि खेल को राजनीति से अलग रखने के प्रयास में मुख्य रूप से कौन सी कठिनाई आती है? Option number D is correct here, political leaders, राजनीतिक नेता is correct answer. Next, since when has internet been able to transmit pictures of sports event, internet पर कब से खेल की तस्वीरें पाई जाने लगी? Option number C is correct here, late 1900। Next question कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक खेल में अभिप्रेरणा सबसे कम प्रभाव डालता है? Option number A is correct here, complexion यानी कि रंग रूप जो होता है वो खेल कूद में सबसे कम प्रभाव डालता है। इसके अलावा एज, सेक्स और फैसिलिटीज जो होती हैं ये ये बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स को। Next question, the earliest name for physical education teacher in school was. Correct answer option number A, drill master के रूप में शारीरिक शिक्षा अध्यापकों को पहले स्कूलों में जाना जाता था। Next, Dronacharya award was started in which year? तो 1985 से इसकी शुरुआत की गई थी। शारीरिक शिक्षा के परास्नातक का कोर्स देश में कौन से वर्ष प्रारंभ किया गया? तो option number C is correct here, 1963-64 से सबसे पहले शारीरिक शिक्षा के पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि master of physical education course की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग कि which of the following fields of human activities unfavourably tied to values. Option number C is correct here, teaching. निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में व्यक्तियों की क्रियाएं मूल रूप से अनिवार्यता मूल्यों से बंधी हुई होती हैं? तो शिक्षण is correct answer. Next, the most surrounding sorry the most standing characteristic of curriculum is its. पाठ्यक्रम की चकित करने वाली निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है? Option number B is correct here, dynamism यानी कि गतिशीलता is correct answer. Next question, an effective school physical education curriculum should cover. Option number D is correct here, a wide range of activities यानी कि एक जो फिजिकल एजुकेशन एक अच्छा शारीरिक शिक्षा होता है वह एक विस्तृत श्रृंखला की क्रियाएं यानी कि एक वाइड रेंज ऑफ एक्टिविटीज को लेके चलता है। Next question, measurement of popping crease is. Option number B is correct here, 4 feet. दोस्तों पॉपिंग क्रीज का संबंध क्रिकेट से है और पॉपिंग क्रीज की का जो मेजरमेंट है वो 4 फीट होता है। नेक्स्ट, आज के समय में शारीरिक शिक्षा का अनुदेशात्मक कार्यक्रम निजी स्कूलों में निम्नलिखित में से क्या है? तो option number A is correct here, गैर विद्यमान इज करेक्ट आंसर यानी कि non existent. Next question, the class size in most schools determined by. Option number B is correct here, administrative convenience यानी कि अधिकतर स्कूलों में एक कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो प्रशासनिक सुविधा अनुसार निर्धारित की जाती है। Next question, YMCA college of physical education was established in 1920, Chennai Madras में इसकी स्थापना की गई थी। Health is primarily a responsibility of the, और हेल्थ यानी स्वास्थ्य एक व्यक्ति की खुद की जिम्मेदारी है सबसे पहले। Next question, for the purpose of remaining fit and healthy what is most important? और देखिए correct answer option number B, following principles of health यानी कि स्वास्थ्य एवं तंदुरुस्त रहने के लिए, स्वस्थ एवं तंदुरुस्त रहने के लिए निम्नलिखित में से क्या जरूरी है? तो स्वास्थ्य के सिद्धांतों का अनुचर, अनुचरण करना यानी कि अनुसरण करना, यानी कि डेली वर्कआउट करना, फिजिकल एक्टिविटीज़ करना, स्पोर्ट्स खेलना, सही पोषण लेना, बैलेंस डाइट लेना, ये और योगा एक्टिविटीज़ करना, ये सभी स्वस्थ एवं तंदुरुस्त रहने के लिए जरूरी होते हैं। Next question, a perfect food known as nutrition is one that, यानी बात की जा रही है बैलेंस डाइट की, that contain all elements of food, ये यहाँ पे सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि what kind of food are vitamin and minerals known as, तो विटामिन और मिनरल्स को किस तरह के फूड में शामिल किया जाता है? तो प्रोटेक्टिव फूड में इन्हें शामिल किया जाता है जो कि रोगों से हमारी रक्षा करते हैं। Next question, which of the following energy is provided to body by minerals, minerals के द्वारा कौन सी एनर्जी प्रोवाइड की जाती है? तो कोई एनर्जी प्रोवाइड नहीं की जाती है मिनरल्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आस्किंग कि how many calories does one gram of carbohydrate provide, तो देखिए फोर किलो कैलोरी की मात्रा प्रोवाइड की जाती है एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से। Which of the following substance human body can not store, और क्या ह्यूमन बॉडी स्टोर नहीं कर सकती है? तो option number two is correct here, vitamins. Next second third last question of the series की strength is basis of all movements which involve, ताकत सभी गतिविधियों का आधार है जो कि निम्नलिखित में से किसी एक को सम्मिलित करता है। Option number C is correct here, खनिज नमक यानी कि मस sorry option number three is correct here, muscles, यानी कि ताकत तो strength is the basis of all movements which involve muscles. Okay, next question कि which of the following conditions are life threatening, कौन सी स्थिति जीवन के लिए खतरनाक है? तो ऑप्शन नंबर ए तापघात यानी कि heat stroke is correct answer. और आज का होमवर्क क्वेश्चन स्क्रीन पे है दोस्तों कि भारत में पाठशाला स्वास्थ्य सुविधाएं कब शुरू की गई थी? तो इस सिंपल से क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye, have a nice day.